नमस्ते असलोंलेकुम से स्रेकाल दोस्तों वेलकम टो डी आई वाई जेंड के आज के एपिसोड में हम करने वाले हैं अन्बॉक्सिंग वेवेक्स से प्रड़क्ट की यह प्रड़क्ट मैंने अमेजन इंडिया से मंग आया हुआ है तो चलिए दोस्तों जल्दी से करते हैं तो दोस्तों यह है वेवेक्स का डैशबूर एंड लधर कंडिशनल तो बेसिकली दोस्तों यह डैशबूर्ड पॉलिश है प्लस लेधर पॉलिश भी है एंड साथ में प्रोटेक्टेंट भी है इसमें तो यह प्रोटेक्ट करेगा यूवी रिडियेशन वगरा से आपके देशबूर्ड को क्या होता है कि मोसलों ताइम घूप में पारक होती है तो देशबूर्ड का कलर वगरा फेड़ होता है जैसे ब्लैक है वह ग्रे हो जाता है यह फिर अगर बेज है तो उसकी बेजनेस जो खतम होती है तो अगर यह प्रोटेक्टेंट आपने लगा तो यह थोड़ी बहुत प्रटेक्शन प्रवाइड करेगा आपकी गाड़ी के डैशबूर्ड को कलर उसका मैंटेन रहेगा और लेदर प्लस डैशबूर्ड को कंडिशन भी करता है तो दोस्तों कंडिशनर का लगाना गाड़ी की सीट्स वगरा के उपर लेदर के जो भी आइटम कि कंडिशनर ना लगाने की विज़ा से क्या नुकसान होता है बिसिकली मेरी सीट पे नुकसान हुआ है तो मैं आपको वह जरूर दिखाऊंगा तो यह है विवेक्स का डैशबूर्ड लेदर कंडिशनर यानि की पॉलिश प्लस प्रोटेक्टेंड तो नॉन ग्रीजी फॉ पॉलिश करो तो कुछ दिनों के बाद अगर आप कपड़े से दैशबूर्ड को वाइप करोगे तो क्या होता है की कपड़े के ओपर आप बिल्कुल काला काला सा कुछ देखो गे वह क्या होता है कि पॉलिश के साथ उडस जो है मिक्स हो गई होती है एकदम की चछर सी पहन पहले उसके इंटीनियर को तो दोस्तों इस प्रड़क्त का फ्रेग्रेंस भी बहुत अच्छा मैं पहले ही इसको यूज कर चुका हूं और मैं एक हफ्ता पहले इसको एक बर यूज कर चुका हूं क्योंकि मैं रिजल्ट्स जो आपके सामने एकुरेट लाना चाहता था इस इसे आप यूज कर सकते हैं पॉलिश को डैश बोड के ओपर लगाने के लिए डब करने के लिए तो बेसिकली अगर हम प्राइस की बात करें यहां पे तो 615 यहां पर प्राइस मेंशेंड है बट आमजन पर आपको यह 595 की प्राइस में भी मिल सकता है अगर मेरे लिंक पे प्राइस देखे तो 45 यहां पर लिखी हुई है तो 40 के आसपास इस फों की प्राइस रख लीजे और यह माइक्रोफाइबर क्लोथ जो है इसकी भी चलिए कम प्राइस रखें तो 100 प्लस 40 140 140 को हम इसमें से अगर माइनस कर दें तो एफेक्टिव प्राइस आपको इसकी देन 475 की पड़ेगी तो 475 में यह डैशबोड पॉलिश जो है काफी बढ़िया है यह काफी सारी फीचर देती आपको काफी युटिलिटी आप इससे डराइव कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए बातें बहुत सी होगी अब स्रेट गाडी में चलते हैं और इसे यूज करते हैं अ तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते मेरे डैशबोड की हालत एकदम ग्रेगरी सा हो गया हुआ है ब्लैकनेस जो है वो कम हो गई है डास्ट वगयरा काफी जादा है तो अभी हम प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों जैसा कि मैंने कहा था कि यह कंडिशनर या पॉलिश यूज करने से पहले डैशबोड जो आपका क्लीन होना चाहिए यह कोई भी सर्फेस जाए लेदर सीट ही हो वो क्लीन होनी जाए तो एकॉर्डिंगली मैं सीट को क्लीन कर रहा हूं इसके बाद हम पॉलिश लगाना स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों क्लीनिंग का प्रोसेस जो है खतम हो गया मैंने किट ओपन की हुई है तो किट में जो यह स्पंज है सबसे पहले तो इस स्पंज के ऊपर कुछ ड्रॉप्स डाल लीजिए पॉलिश के और उसके बाद इसी स्पंज से यह जो पॉलिश है इसको पूरे के पूरे डैश्पूर्ट पे फैलाईए और जब यह पूरे टैश्पूर्ट पे फैल जाए तो उसके बाद इसी स्पंज से अच्छे से रब कर लीजिए इस पॉलिश को हर तरफ फैला दीजिए जब पॉलिश जो हर तरफ फैल जाए जब आप एंशॉर कर लें कि हरे कोने कोने में पॉलिश जो है वह पहुंच गई है तो उसके बाद फिर माइक्रो फाइबर प्रॉथ लेके जो एक्सेस पॉलिश है जो एक्सेस जो यह जो लिक्विड है जो डैश्पूर्ट के आप उपर आपने फैलाया हुआ इसको वाइ के साथ स्टिक करेगी तो दोस्तों यहां पर पॉलिश होगे कंप्लीट अब देख सकते हैं आपकी डैश्पूर्ट का कलर जो है वह रस्टोर हो जो हो गया है थोड़ी ब्लैकनेस जो है वह बढ़ गई हुई है और थोड़ी सी शाइन भी आगी हुई है तो यह म्यूजिक प्लेयर का भी देख सकते हैं अब एकदम शाइन जो है आ गई हुई है तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सीट की कंडिशनिंग ना करने से क्या होता है तो दोस्तों यही है वह चीज जो हो जाती है तो बाल बाल बैठने उठने से क्या होता है कि लेदर जो है यह जो है वह आ जाती है और जब सॉफनेस आ जाती है फ्लेक्जिबल्टी आ जाती है तो चीज जो है वह ज्यादा डूरेबल हो जाती है तो दोस्तों यहां मैंने डिरेक्ली अपलाई किया हुआ हमेशा लेदर पे यह पे जब भी यूज करें तो पहले पील वीयार ज़रूरी दोस्तों आपने देखा इस डैशबूड प्रोटेक्टन प्लस कंडिशनर का युजिज डैशबूड जो है काफी जदा क्लीन हो गया काफी जदा शाइन करने लगया और कलर जो है उनकी ब्राइटनेस जो है उनका कंट्रास जो है वह रिस्टोर हो जाता है जब पॉलिश य कि फ्रेग्रेंस जो है आउट ऑफ दे वर्ल्ड है बहुत बढ़िया फ्रेग्रेंस है दोस्तों मैं यह भी चेक कर चुका हूं कि यह डास्ट को अट्रैक्ट नहीं करता है तो सर्टिफाइड चीज है यह डेस्ट मेरी डैश्बूट पे मैंने दो तीन दिन के बाद चेक किया इंट्रस्टिंग और इंपॉर्टेंट प्रोड़क्स अपनी गाड़ी की केर करने के लिए आप जानना चाहते हैं उनके बारे में तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मैं इस चैनल पर प्रेशर वाशर और गाड़ी की केर से रिलेटेड प्रड़क्स जो है व इंग!